हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस देखने के बाद में कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज देना हो, नहीं, क्योंकि Magnet Brains पे हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन आपके लिए अवेलेबल करवाई जाती है। और साथ ही साथ में चाहे आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी तैयारी करनी हो, जैसे I I T, JEE, NEET, N T S C, olympiad, C U E T या फिर बैंकिंग एस एस सी, उसके लिए भी आप कहीं मत जाइए, सीधे Magnet Brains पे आइए और अपनी तैयारी को शुरू कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको free of cost best teachers best education provide करवाई जाती है। अब देखिए, कक्षा ग्यारहवीं संस्कृत व्याकरण में हम core और elective वाले बच्चों के लिए जो हमने पाठ उठाया है, प्रकरण उठाया है, कारकः उपपद विभक्तियाँ यानी कारक और उपपद विभक्ति का प्रयोग, उसमें हम कारकों को बताने के साथ साथ में विभक्ति कहाँ कहाँ पर लगाई जाती है उनको साथ में सिखाते जा रहे हैं। तो जैसे कि Shasthi vibhakti पर हम पहुंच चुके हैं और संबंध कारक को भी पढ़ेंगे हम, है ना। यानी हमारे अपादान कारक तक पांच हमने कारक आपको बता दिए हैं और अब हम अपने किस पे छठवें जो हमारा कारक आता है, हालांकि जो हमारा संबंध होता है उसको कारक की श्रेणी में रखा नहीं जाता है। क्यों नहीं रखा जाता है उसका कारण हमने आपको बताया था कि कारक ऐसे शब्द होते हैं जिनका क्रिया से संबंध होता है, यानी अब क्रिया को करने वाला है, काम को करने वाला है, उसको कर्ता कहा जाएगा तो वो कारक कहलाएगा। अब कहते हैं कि क्रिया के द्वारा जिसको चाहता है, जैसे किताब पढ़ना चाहता हूँ मैं, संस्कृत पढ़ना चाहता हूँ, व्याकरण पढ़ना चाहता हूँ, कारक पढ़ना चाहता हूँ, पढ़ने के द्वारा क्या चाह रहे हो, कारक पढ़ना चाह रहे हो, तो कर्म हो गया। क्या बन गया हमारा, क्योंकि पढ़ाई के द्वारा, वो क्रिया के द्वारा जिसको चाह रहे हो वो आपका कर्म हो गया, दूसरा कारक बना। क्रिया को सहायक करने में जो सहायता करता है वो करण कारक हो जाता है। जैसे मैंने आंखों से पढ़ा, हाथों से पढ़ा, मैंने हाथों से लिखा, तो हाथ हुए, आंखें हुई, ये आपके सहायक हो गए, करण कारक बन गए, क्रिया करने में सहायता कर रहे हैं। अब क्रिया जिसके लिए की जाए, भाई राजा है वो अपनी प्रजा को धन दे रहा है, तो देने के द्वारा वो धन तो दे रहा है, लेकिन उसका धन देने का प्रयोजन क्या है, वो किसको देना चाह रहा है, वो लिए प्रजा को देना चाह रहा है, गरीबों को देना चाह रहा है, तो उसका कोई प्रयोजन होगा, वो भाई कुछ सिद्धि चाहता होगा, तो जिसको दिया जाए दान वो जाता है संप्रदान। तो देने की क्रिया जिसको हो रही है वो आपका संप्रदान हो गया, या कोई भी काम जिसके लिए किया जाता है वो संप्रदान हो जाता है, तो क्रिया से संबंध है उसका। अब अलग होने की क्रिया, अब जैसे कहीं कहें कि भाई यहाँ से वृक्ष से पत्ता गिरता है, अश्व से घोड़ा, अश्व से बालक गिर जाता है, या फिर सीढ़ियों से चलता चलता बच्चा गिर जाता है, या मैं गांव से आता हूँ, मैं गांव से जाता हूँ, मैं नगर से आता हूँ, नगर से जाता हूँ, तो जहाँ अलग होने की क्रिया हो रही हो, उत्पन्न होने की क्रिया हो रही हो, है ना, किसी के जन्म होने की क्रिया हो रही हो, तो जो स्थान बनता है, यानी अब वो क्रियाएं हो रही है ना, क्रिया जहाँ से हो रही हैं, उत्पन्न हो रही हैं, अलग हो रही हैं, उस स्थान को अपादान कारक बना दिया जाता है।
अब आते हैं संबंध। तो संबंध का काम से कुछ लेना देना नहीं है, इसलिए संस्कृत में उसको कारक ही नहीं मानते। लेकिन अगर विभक्तियों का क्रम देखा जाए तो विभक्तियां हमारी प्रथमा से सप्तमी तक शुरू होती हैं। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी। ठीक है, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। तो हमारे पास ये सात विभक्तियां होती हैं और कारक होते हैं हमारे छह। और इस सूत्रों के हिसाब से कर्तरी प्रथमा, कर्मणि द्वितीया, कर्म में द्वितीया लगाई जाती है, करणे तृतीया यानी करण में तृतीया विभक्ति होती है, संप्रदाने चतुर्थी, संप्रदान में चतुर्थी होती है, अपादाने पंचमी, अपादान में पंचमी होती है, और हम कहते हैं अधिकरणे सप्तमी। कारक तो यही है, अधिकरणे सप्तमी। तो अब हमारी षष्ठी विभक्ति कहाँ लगाई जाए, तो उसके लिए हमारा सूत्र एक बनाया गया, संबंधे षष्ठी, संबंध को षष्ठी दे दीजिए, शेषे षष्ठी, शेष में शेष में षष्ठी लगा दीजिए, और शेष में हमारा एक संबंध भी रख दिया। अब जब ये बात बताइए कि अगर भीड़ में इकट्ठे बहुत सारे लोग खड़े हुए हों, है ना, भीड़ में बहुत सारे लोग खड़े हुए हों, अब यहाँ पे पुरुष भी हैं, महिलाएं भी हैं, और उनमें अगर एक बच्चा खड़ा हुआ हो तो हम सबको यही कह देते हैं कि सारे लोग, ये नहीं कहते हैं कि चार पुरुष तीन स्त्रियां और एक बच्चा, ऐसे नहीं कहते हैं। हम कहते हैं सभी लोग बैठकर नाटक देख रहे थे, तो सबको एक ही कर दिया। ऐसा यहाँ पर भी हुआ। अब क्योंकि भाई कारकों के संग में लिखा है, इसीलिए उसको कारक के संग में बिठा के कारक ही कह दिया गया, जबकि कारक नहीं होता है संस्कृत में। ठीक है, हिंदी में तो मानते हैं लेकिन संस्कृत में नहीं मानते, क्योंकि क्रिया से उसका कोई लेना देना नहीं है। संबंध क्या होता है, जैसे कि संबंध का समझ में ही आ रहा है, रिलेशन वाली बात हो रही है, एक का दूसरे से संबंध। जैसे कहें भाई दशरथ के राम, राम के दशरथ, राम की अयोध्या। अब यहाँ पर सिर्फ संबंध हो रहा है एक का दूसरा से। मेरी किताब, मेरे छात्र या छात्राएं, ठीक है, यहाँ पर मेरा और छात्रों में संबंध है। यहाँ पर राम और अयोध्या का संबंध है, आपस में रिश्ता दिखाया जा रहा है। यहाँ पे ये दिखाया जा रहा है जनक की सीता, तो यहाँ पर कहीं कोई किसी का पिता बन रहा है, कोई किसी का पुत्र बन रहा है, कोई किसी की मातृभूमि बन रही है, कोई किसी वस्तु का स्वामी बन रहा है, कोई किसी का भाई बन रहा है। तो जहाँ पर संबंध दिखाया जाए तो जिसका संबंध है, जो स्वामी हो रहा है, जो पुत्र हो रहा है या जो भी, तो वो उसमें षष्ठी लगाई जाएगी। जैसे हम कहेंगे जिसके संग, और अच्छा पहचान कैसे करी जाए, तो जिस शब्द के साथ में का की के लगा हुआ हो और वो दूसरे से संबंध बता रहा हो तब, ठीक है। अब यहाँ जैसे कहें राम का दूत, यहाँ दूत में दूत से राम का संबंध है। बोले किसका, ऐसे पूछो आप, दूत किसका? राम का, कृष्ण का, महेश का, सुरेश का, राजा का, सैनिक का, किसी का भी, ठीक है। तो यहाँ पे जो दूत शब्द है उससे प्रश्न पूछ लो कि किसके हो तुम, अयोध्या से पूछो किसकी अयोध्या, राम की अयोध्या, ठीक है। सीता किसकी सीता है? राम की सीता। किसकी सीता? जनक की सीता। तो यहाँ जिसके संग में का की के का उत्तर निकले वो हमारा संबंध कारक हो जाता है। षष्ठी शेष, षष्ठी शेष यानी शेष बचे हुए, कारकों से बचे हुए जो भी शब्द होते हैं वो सब हमारे उनमें षष्ठी लगा दी जाती है, क्योंकि वही अकेले फिर हमारे संबंध के को दर्शाने वाले शब्द रह जाते हैं। यानी कारकों से भिन्न। अब कर्ता ने कर्म को करण से या के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से कौन सा अलग होने वाला, उत्पन्न होने वाला, निकलने वाला, डरने वाला, रक्षा करने वाला, संबंध काकी के और अधिकरण में पर, ये कारक हो गए सारे। कारक का परिचय पढ़ लीजिए तो ये सारी चीजें हम जो जल्दी बता रहे हैं वो आराम से तसल्ली से सब सीख जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह दिया, कर्ता आदि कारकों से भिन्न शेष अर्थात स्व या स्वामी भाव आदि संबंध या किसी प्रकार के संबंध में षष्ठी होती है। यानी कर्ता आदि कारक, तो संस्कृत के हिसाब से कारक कौन से हैं, बोले ये, इन कारकों से के जो बच जाए, शेष जो बच जाए उसमें जहां पे संबंध दिखाया जा रहा हो, यानी इन चिन्हों के अलावा ये जो शेष बचा हुआ है उसमें हम shasthi vibhakti लगाते हैं। संबंधी संबंधे षष्ठी या षष्ठी शेषे, शेष बचे हुए कर्ता आदि जो कारक हैं उनसे जो बच जाए तो उनसे बचा हुआ कौन सा हमारा भाई, कौन से चिन्ह रह गए, का की के रह गए, बाकी तो ये सारे चिन्ह तो अलग अलग विभक्तियों से दर्शाई दिए गए। इसको प्रथमा दे दी, इसको द्वितीया दे दी, इसको तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, क्या दे दी? सप्तमी दे दी। लेकिन बाकी कौन कर्ता आदि कारकों के अलावा कौन सा चिन्ह बचा? बोले का की के, जो क्या करता है? संबंध दर्शाता है, तो उसमें क्या करनी है? षष्ठी लगानी। ठीक है, समझ गए? तो जिसके संग में का की के लगा हुआ हो वहां पर हमें षष्ठी लगानी है, लेकिन वो का की के संबंध बता रहा हो तभी लगानी है, नहीं तो हमने अभी तो कितने सारे बताए कि हमने कहा कि विद्यालय के चारों ओर, <clears throat> विद्यालय के चारों ओर, अब क्या है? पेड़ हैं, दो है, तो यहाँ पे विद्यालय के बाद जो के लगा है इसके बाद चारों ओर से इसका कोई संबंध नहीं हो रहा, कोई स्वामी भाव नहीं हो रहा है, कोई मित्र भाव नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है ना। चारों ओर क्या हो गया? एक हमारा अव्यय हो गया परितः, तो इसमें का की के लगा हुआ है। अब कहेंगे संबंध कारक के चिन्ह होते हैं का की के, तो भाई इसके हिसाब से तो, इस चिन्ह के हिसाब से तो विद्यालय को विद्यालय विद्यालयस्य बन जाना चाहिए था, क्योंकि भाई षष्ठी लग रही थी के के हिसाब से तो, है ना, षष्ठी लगा देनी थी, संबंध षष्ठी नहीं लगाई। क्यों? क्योंकि उपपद आ गया, उप यानी पास में एक लिखा हुआ एक ऐसा अव्यय आ गया जिसने सूत्र बना दिया, कौन सा? अभितः परितः समयानिकसा हा प्रतियोगे द्वितीय, कि अभितः लिखा हुआ हो, परितः लिखा हुआ हो, समया लिखा हुआ हो, निकषा लिखा हुआ हो, तो इनके योग में आपको क्या लगा देनी है? द्वितीय लगानी है। तो विद्यालय से ना लिख के हम लिखेंगे विद्यालयम परितः। ठीक है, तो काकी के भी ऐसा हो जहां पे भाई कोई उपपद ना आ रहा हो और संबंध वाला हो, तभी हमारी शेष षष्ठी सूत्र काम करेगा, बाकी सभी शेष में षष्ठी लगा देनी है। यानी अभी तक जो हम इतने सारे कारक बताते चले आ रहे हैं उन सब के से बचे हुए जो काकी के बचे उनमें षष्ठी लगा देना है। तो राम का दूत तो रामस्य दूतः। अच्छा, जो दूसरा शब्द होता है वो प्रथमा में ही रहता है। कहा राम का दूत, तो दूत को किससे दर्शाओगे? अभिधेय मात्रे प्रथमा, नाम अकेला बताया जा रहा है। राम के संग में तो काकी के का चिन्ह है, तो इनको तो हम षष्ठी विभक्ति दे देंगे, लेकिन दूत को कौन सी विभक्ति दें? दूत को भी तो संस्कृत में बदलना है, तो क्या करेंगे? नाम बता रहे हैं केवल उसका, तो उसको प्रथमा में बदल देंगे। ठीक है, तो रामस्य दूतः, रामस्य पिता, रामस्य अयोध्या। ठीक है, दूसरा जो शब्द होगा वो प्रथमा, जिससे संबंध है वो उसको प्रथमा में रखना है, लेकिन जिसके संग में काकी के है उसको षष्ठी में बदलना है। ठीक है, यहाँ राम और दूत में स्व स्वामी भाव, यानी मैं और उसका स्वामी संबंध है। देवदत्तस्य पुत्र, देवदत्त का बेटा, देवदत्त का पुत्र, तो यहाँ पे जनक भाव का संबंध है। और संबंध नहीं, छात्र का विद्यालय का छात्र या छात्र का विद्यालय। अब देखिए यहाँ लिख दिया हमने विद्यालय का छात्र, या हमने कहा छात्र का विद्यालय। तो अब एक बात बताइए, अर्थ तो दोनों का सही एक ही जैसा निकल रहा है, विद्यालय का छात्र या छात्र का विद्यालय, एक ही बात निकल रही है, लेकिन का जिसके पीछे लगा होगा उसमें षष्ठी लगेगी। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे लगा दिया हमने विद्यालयस्य छात्रः, तो इसका भी अर्थ विद्यालयस्य छात्रः निकले, इसको भी हम संस्कृत में विद्यालयस्य छात्रः लिखें, नहीं, ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि का की के जो लगा है वो अब छात्र के पीछे लिखा है, तो आप लिखेंगे छात्रस्य विद्यालय। समझ रहे हैं कि नहीं आ रही बात समझ में? कि जिसके पीछे का की के लगा हुआ हो उसमें षष्ठी लगती है और उसके बाद वाले में प्रथमा लग जाती है। दूसरा जो शब्द होगा, दूसरा संज्ञा सर्वनाम जो भी होगा उसमें प्रथमा लगेगी, ठीक है ना। अर्थ एक ही निकल रहा था, राम की अयोध्या या अयोध्या के राम, राम की अयोध्या, ठीक है। अब हमने कहा अयोध्या के राम, तो अब क्या होगा बताइए, क्या बनेगा इसमें? राम की, तो रामस्य अयोध्या में प्रथमा आएगी। अब ऐसा नहीं है कि इसमें भी षष्ठी आ जाए, नहीं, रामस्य अयोध्या, लेकिन अयोध्या के राम, राम कहाँ के थे? अयोध्या के। तो अयोध्या, अब इसमें षष्ठी लग जाएगी, अयोध्या में अभी प्रथमा थी, अब षष्ठी लग जाएगी, लता जैसे रूप बनेंगे, अयोध्यायाः रामः, ठीक है। अर्थ जबकि वही है कि राम और अयोध्या का संबंध है, लेकिन ये भी देखना है कि किस शब्द के पीछे काकी के लगा हुआ है उसमें षष्ठी लगेगी, है ना, दोनों में षष्ठी नहीं आएगी, समझ गए? इसलिए हमने ये चीज बता दी, नहीं तो बच्चों को बड़ी दुविधा रहती है कि लगाएं कहाँ पे, संबंध तो दोनों में है, दोनों का एक दूसरे से संबंध है, लेकिन षष्ठी किस में आएगी? बोले जिसके संग में काकी की लगा होगा। और संग में तो कहेंगे यहाँ पे कहें तो माता और का तो हृदय के पास भी लगा है, माता के पास में, तो कहेंगे नहीं जिसके पीछे काकी के हो उसमें लगेगी, ठीक है। तो ऐस इस प्रकार से हमारा भाई माता का हृदय तो मातुः हृदयम, राष्ट्र का नेता नहीं नेता, यहाँ पे हम लिख देते हैं राष्ट्र का नेता, तो हम कहेंगे राष्ट्र से नेता, ठीक है।
अच्छा, दूरम अंतिकम, अंतिकम का अर्थ क्या होता है? समीप। कुशलम, हितम आदि शब्दों के योग में भी षष्ठी होती है, लेकिन दूरम और अंतिकम ये दोनों ऐसे हैं जिनके योग में पंचमी का भी प्रयोग होता है। जैसे गांव के दूर विद्यालय है, तो गांव के दूर या गांव से दूर, तो यहाँ पे ग्राम से भी लिख सकते हैं और ग्रामात भी लिखा जा सकता है। षष्ठी पंचमी दोनों लग सकते हैं, ये दूरम और अंतिकम। अंतिकम का अर्थ होता है पास, ठीक है। तो ग्रामस्य या ग्रामात दूरम लिखा हो या लिखा हो अंतिकम, तो आप लिखेंगे ग्रामस्य अंतिकम विद्यालयः अस्ति, ग्रामात अंतिकम विद्यालयः अस्ति, ठीक है। चलिए, विद्यालयस्य अंतिकम कूपः अस्ति, विद्यालय के पास में कुआं है। तो यहाँ पे समीप, भाई यहाँ पे समीप शब्द आ रहा था, समीप कोई संबंध या स्वामी भाव नहीं आ रहा है, अव्यय है, लेकिन इस अव्यय के संग में जुड़ेगा। जैसे अभितः परितः समयानिक्सा उभयतः सर्वतः हा प्रतियोगे द्वितीया, इन अव्ययों के योग में द्वितीया लगती है। ऐसे ही समीपम अंतिकम, अमी हमारा कौन सा होता है? अंतिकम, दूरम और हमारा कुशलम हितम, इन शब्दों में भी क्या होगा? हमारी षष्ठी लगेगी। जैसे आपका कल्याण हो, आपके संग में का लगा हुआ है, अब यहाँ पे कुशल शब्द का प्रयोग हो रहा है, तो क्या कहेंगे? भवतः कुशलम भवेत, आपका कुशल हो, ठीक है। अब क्या कहते हैं, सब हितम शब्द के लिए भी है, समाज की भलाई करनी चाहिए, तो किसकी भलाई करनी चाहिए? समाज की भलाई। भलाई शब्द हित से बनती है, तो हित हो, कुशल हो, दूर हो, अंतिक हो, इन शब्द का प्रयोग किया जा रहा है। तो जिसकी भलाई की जा रही है, जिसका कल्याण किया जा रहा है, जिसके समीप बताया जा रहा है, जिसके दूर बताया जा रहा है, उनमें हम षष्ठी का प्रयोग करेंगे। तो समाजस्य हितम कुर्यात्, भवतः कुशलम भवेत्, तो भवत शब्द के रूप में षष्ठी लगी है, समाज में षष्ठी लग गई, ठीक है। काकी के तो लगा है, संबंध नहीं दर्शा रहा है, लेकिन फिर भी हमें अव्ययों को याद रखना है। अन्य उदाहरण जैसे रमेश संस्कृतस्य पुस्तकम पठति, जैसे रमेश क्या करता है? संस्कृत की पुस्तक पढ़ता है, तो पुस्तक संस्कृत के संग में काकी के लगा हुआ है, पुस्तक तो हमारी प्रथमा में ही आएगी, तो रमेश रमेश संस्कृतस्य पुस्तकम पठति, ठीक है। चलिए ये तो संबंध की बात हो गई। अब कुछ हम क्या कर लेते हैं, सूत्रों को और समझा देते हैं। लिखा है यतश्च निर्धारणम, जब जहां पर दो लोगों में एक को श्रेष्ठ बताया जाए, दो लोगों में यानी या बहुत लोगों में किसी एक को, दो में एक को श्रेष्ठ बताया जाए, सभी में एक को, बहुतों में एक को श्रेष्ठ बताया जाए, तो वहां पर भी षष्ठी होती है। जैसे कहा जाए कि कवियों में कालिदास श्रेष्ठ है, छात्रों में मोहन कैसा है, श्रेष्ठ है। तो अब यहाँ पे जब बहुतों में से किसी एक की जाति, गुण, क्रिया के द्वारा विशेषता प्रकट की जाती है, तब विशेषण शब्दों के साथ में इष्ठन या तमप प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है।
और जिससे विशेषता प्रकट की जा रही है उसमें षष्ठी का या सप्तमी का, सप्तमी भी लगती है इस सूत्र से, षष्ठी या सप्तमी दोनों का ही प्रयोग किया जाता है। जैसे सभी कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं, सभी कवियों में कालिदास हैं, तो कवि, तो कवियों में हम क्या लगा सकते हैं? कवि नाम षष्ठी विभक्ति, नाम नाम षष्ठी का बहुवचन और शु सप्तमी का बहुवचन। कवि नाम या फिर हम कविषु लिख सकते हैं, कालिदासः श्रेष्ठ अस्ति। छात्राणाम व छात्रेषु, या तो आप छात्राणाम भी लिख सकते हैं और छात्र भी, जिसमें क्या कह दिया है कि सुरेश पटुतम अस्ति, चतुर है सबसे, ठीक है। अर्थात बहुतों में से एक की विशेषता बताई जा रही हो तो उन बहुतों का जो झुंड है उसमें षष्ठी या सप्तमी लगाई जा सकती है। अब देखिए निम्नलिखित शब्दों के योग में भी षष्ठी होती है, तो अधः उपरि पुरः समक्षम इनके योग में, जैसे पुरः का अधः का अर्थ क्या होता है? नीचे, ऊपरी का अर्थ क्या होता है? ऊपर, पुरः का अर्थ क्या होता है? सामने, समक्ष यानी सामने, सम अक्ष आंखों के सामने, ठीक है। तो क्या लिखा? वृक्ष के नीचे, तो नीचे शब्द आ गया है तो यहाँ पर भी हमारी क्या होगी? षष्ठी का प्रयोग होगा। जैसे वृक्ष के नीचे, नीचे को क्या कहते हैं? अधः, तो यहाँ पे वृक्ष में लगा देंगे वृक्षस्य। ऊपर को ऊपरी तो भवनस्य ऊपर, पुरः सामने तो विद्यालय बना विद्यालयस्य, ठीक है। समक्षम तो किसके समक्ष? अध्यापक के समक्ष, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं समीप शब्द के लिए, समया और समीप, इनका बड़ा अर्थ है। देखिए समया निकषा, ध्यान कीजिए, इनके योग में द्वितीया लगती है। शब्दों का भी बड़ा हेरफेर है, जब आप कौन सा शब्द लगा रहे हो उसके हिसाब से। समया यानी समीप, पास का अर्थ बताता है, समया का भी अर्थ पास होता है, समीप का अर्थ भी पास होता है, निकषा का अर्थ भी पास होता है और निकट का अर्थ भी पास होता है, निकट का भी अर्थ पास होता है। लेकिन यहाँ क्या लिखा है कि समीप लिखा हुआ हो, समया निकषा लिखा हुआ हो तो, तो आप द्वितीया लगाएंगे, ठीक है। समीप निकट लिखा हुआ हो तो षष्ठी लगाना है, ये भी बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखा है? समीपम, समीप के अर्थ में आपको क्या करना है, यहाँ पर षष्ठी लगा देनी है। किसके समीप है? नगर के समीप, तो समीपम, नगरस्य समीपम। अब मध्य, समीप हो, मध्य लिखा हुआ हो तो आप क्या कहेंगे यहाँ पे? बीच में, ठीक है, तो पशुओं के बीच में। अब देखिए मध्य के लिए क्या आया है हमारा, कौन सी आई है? षष्ठी, यानी पशूनाम मध्य ग्वालः अस्ति।
और अंतरा अंतरेण, ठीक है, अंतरा अंतरेण योगे द्वितीय, वही बीच का अर्थ अगर हम अंतरा या अंतरेण शब्द से के द्वारा लगा रहे हैं तो द्वितीय लगाया जाएगा। ठीक है, मध्य लगा रहे हैं तो मध्य शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, मध्य लिखा हुआ है तो षष्ठी आएगी, अंतरा अंतरेण लिखा हुआ है तो उसके योग में द्वितीय आ जाती है। कृते के लिए तो कहेंगे बालक के लिए दूध लाओ, कृते अगर शब्द का प्रयोग कर रहे हुए कर रहे हो आप, अगर आप मान लीजिए कि आप चतुर्थी का प्रयोग नहीं कर रहे हो, कृते एक अव्यय का प्रयोग कर दिया, तो क्या करोगे? तो ये जो लिए लिखा हुआ है, है ना, तो किसके लिए? बालक के लिए। तो बालक के लिए आप भाई के लिए के लिए वैसे तो हमारी चतुर्थी विभक्ति होती है, चतुर्थी होती है तो बालकाय दुग्धम आने, यानी बालक के लिए दुग्ध लाओ ऐसा, लेकिन हमें चतुर्थी नहीं लगानी है, कृत्य शब्द का प्रयोग करना है के लिए के लिए। तो अगर इसके लिए अगर आप कृत्य लगा रहे हो तो फिर आगे वाले में षष्ठी लगानी पड़ेगी, तो बालकस्य कृते दुग्धम आनय आ जाएगा। समझ रहे हैं? अंतः यानी अंदर के लिए, तो घर के अंदर तो क्या कहेंगे? गृहस्य अंतः मातः अस्ति विद्यते। ठीक है, चलिए और हमारा भाई क्या कहता है अभी यहाँ पे तुल्य शब्द, तुल्यार्थे तुल्योपमा भ्याम तृतीया, अब कहते हैं तृतीयांतरस्याम, अर्थात तुलनावाची शब्दों के योग में षष्ठी या तृतीया विभक्ति होती है तुल्य शब्द के प्रयोग में। तो क्या लिखा है? सुरेश महेश के समान है, तो भाई महेश में क्या करेंगे? भाई किसकी तुलना की जा रही है? सुरेश से महेश के समान है, समानता दिखाई जा रही है ना, तो तृतीया भी लगा सकते हैं हम यहाँ पे, महेशेन भी लिख सकते हैं, महेशस्य भी लिख सकते हैं। ऐसे ही तुल्य किसकी तुलना? सीता और गीता की तुलना की जा रही है कि सीता मतलब श्रेष्ठ नहीं बताया जा रहा है यहाँ पे, एक को दूसरे से श्रेष्ठ नहीं कहा जा रहा है, यहाँ पे तुलना की जा रही है कि उसका मुख चंद्रमा के समान है या सीता गीता के समान है, बिल्कुल एक जैसी है। राम श्याम एक जैसे हैं, राम श्याम के तुल्य जैसे, राम और कृष्ण, राम कृष्ण के तुल्य हैं या कृष्ण राम के तुल्य हैं, दोनों की क्या करी है? तुलना की जा रही है, तुल्य शब्द का प्रयोग किया जा रहा है। तो जिसके साथ में काकी की लगाए उसको षष्ठी लगाएंगे। तो महेश के समान है, तृतीया भी लगा सकते हैं, तो महेश से या महेशेन ये लिख सकते हैं। गीता के समान है तो गीता या षष्ठी भी लगाया लगाई जा सकती है, या फिर वा का अर्थ क्या होता है? वा का अर्थ होता है या, या फिर गीतया तृतीया भी लगाई जा सकती है, सीता गीताया या गीतया तुल्या विद्यते। ठीक है, चलिए अगला हमारा सूत्र कहता है षष्ठी हेतु प्रयोग है। अब हेतु के प्रयोग में भी हेतु शब्द का अगर प्रयोग कर रहे हैं आप तब भी आप षष्ठी लगाएंगे। अन्न के कारण रहता है तो अन्नस्य हेतु, थोड़े के लिए बहुत का त्याग करता है या बहुत छोड़ने की इच्छा करता है, तो अल्पस्य हेतु किसके लिए, थोड़े के लिए। यहाँ पे के लिए, कारण के लिए भी हेतु जब अगर आप शब्द का प्रयोग कर रहे हैं तो फिर उसके आगे वाले शब्द के साथ में जिसके साथ में के लगा हुआ होगा उसमें आपको षष्ठी लगानी पड़ेगी। तो अन्नस्य अल्पस्य, ठीक है ना। चलिए आगे और हमारा एक और सूत्र क्या कहता है, षष्ठ्यत। सब कहते हैं सर्थ प्रत्यय यानी अर्थात दिशावाची अतस प्रत्यय, अतस प्रत्यय भी लिखा हुआ है, उसके अर्थ वाले प्रत्यय लगाकर बने शब्दों तथा इसी प्रकार के अर्थ के, इसी प्रकार के अर्थ के और कौन कौन से हमारे होते हैं, पुरस्तात, पश्चात, उपरिष्टात ऊपर की ओर, अधस्तात नीचे की ओर, की ओर का अर्थ निकालने वाला यानी सामने की ओर है ना, पीछे की ओर, ऊपर की ओर, नीचे की ओर आदि जो शब्द हैं उनके योग में भी षष्ठी लगाई जाती है। दिशावाची दक्षिण की ओर, दिशा में लगा हुआ हो, दिशा में की ओर का अर्थ निकला हुआ हो, तो हम क्या कहेंगे, किसकी, किसकी ओर, किसकी ओर बताया जा रहा है, बोले गांव के दक्षिण की ओर, ठीक है, वृक्ष के नीचे की ओर, तो चाहे अध हो या अधस्ताद लिखा हुआ हो, ठीक है, गांव के दक्षिण की ओर, तो यहाँ पे वही किस, किसके दक्षिण की बात की जा रही है, गांव के दक्षिण की बात करी जा रही है, विद्यालय के पूर्व की ओर की बात की जा रही है, घर के पूर्व की ओर की बात की जा रही है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, षष्ठी लगाएंगे कि ग्रामस्य दक्षिणतः विद्यालय अस्ति। फिर हम लिख देंगे भाई वृक्ष के, वृक्ष के नीचे, तो वृक्ष के नीचे की ओर, तो वृक्षस्य अधः या फिर अधस्ताद शब्द का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। तो इन अधः या अधस्ताद लिखा हुआ है तो आपको षष्ठी लगानी है, ठीक है, नीचे की ओर, ऊपर की ओर। चलिए और हमारा एक और सूत्र क्या कहता है, अधिगर्थ देय शाम कर्मणि, अर्थात स्मरण आदि की धातु के साथ कर्म में षष्ठी होती है। स्मरण, जैसे बालक माता को स्मरण करता है, याद करता है, है ना, स्मरण यानी स्मृत धातु की बात हो रही है, याद करने की बात हो रही है कि किसी को स्मरण किया जाए, तो हम क्या कहेंगे, बालक किसको, माता को याद करता है या बालक पिता को स्मरण करता है। अब कहें जो मुनि है वो भगवान का स्मरण करते हैं, तो किसका स्मरण कर रहे हैं, बोले भगवान का, माता का, पिता का। तो इन सब में जिसका स्मरण किया जा रहा है उसमें षष्ठी लगाई जाएगी। तो ये का की क, जबकि हो रहा है को स्मरण करने के द्वारा किसको स्मरण कर रहा है, माता को, को लग रहा है कर्म बनना चाहिए, नहीं बनेगा। यहाँ पे कर्म का खंडन कर दिया किसने, षष्ठी ने। उसने कहा नहीं ये स्मृति धातु है तो इसके योग में जिसको स्मरण किया जा रहा है उसमें षष्ठी लगेगी, तो यहाँ पर षष्ठी लगा दी गई।
अगला हमारा कहता है कर्तृकर्मणो कृति, कृदंत शब्द। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, कर्तृकर्मणो यानी कृदंत शब्द अर्थात जिनके अंत में कृत प्रत्यय लगाए हो। कृत यानी जैसे त्रिच हो गया, अच हो गया, गय हो गया, ल्युट हो गया, तिन हो गया, नुवल हो गया, नुवल होता, होता है ये आदि रहते हैं। ऐसे शब्दों के कर्ता और कर्म में षष्ठी होती है, जैसे बच्चे का रोना, काल की चाल। अब देखिए साधारणतः इतनी सब चीजें जैसे अच प्रत्यय से हमारे अच प्रत्यय का आशीष रह जाता है, ये हमने आपको प्रत्यय सिखाए हैं। तो इन प्रत्ययों के साथ में जिसके संग में काकी की है उसमें तो हमें षष्ठी लगानी ही है बस। अब जैसे यहाँ लिखा है बच्चे का रोना, है ना, यहाँ किसका रोना, बोले बच्चे का, तो बच्चे में काकी के का अर्थ निकल रहा है तो हमें षष्ठी लगानी। काल की चाल, किसकी चाल, बोले समय की चाल, ठीक है, तो ये भी हो गया। अब आगे हमारा कहता है तस्य च वर्तमाने, भूतकाल का वाचक जो इत प्रत्यय होता है जब वो वर्तमान के अर्थ में प्रयुक्त होता है तब षष्ठी होती है। जैसे राजा मुझे ही मानते हैं, राजा मुझे ही मानते हैं। अब मानने की धातु में एक तो प्रत्यय लगा दिया तो मतः बन गया, मतः शब्द बन गया। मतो जो बना है वो की मात्रा वो विसर्ग से परिवर्तित हो गई है। अहम अहमेव यानी मुझे ही, अहमेव मतः मुझे ही मानते हैं। क्या मानते हैं, राजा। अब यहाँ राजा तो शब्द कैसा बन रहा है भाई, प्रथमा में, क्योंकि यहाँ पे कोई चिन्ह तो इसके संग में दिख ही नहीं रहा है, राजा के संग में तो प्रथमा लगनी चाहिए नहीं। लेकिन भाई कौन सी बात हो रही है, बोले इत प्रत्यय लगा है मानने में, अगर इत, इत प्रत्यय लगा हुआ है तो फिर हमारा राजा में जैसे हम नृप कहेंगे तो नृपस्य लिख देंगे, महीपतेह, महीपति को महीपतेह लिख देंगे, षष्ठी लगा करके लिखेंगे उसको, ठीक है। अगली, अगला हमारा लिखा हुआ है दिवस्तदर्थस्य, यानी दिव धातु का प्रयोग जुआ खेलने के अर्थ में होता है। दिव का अर्थ क्या होता है, दिव धातु का प्रयोग जुआ खेलना। तब उसके योग में जो भी कर्म है उसमें षष्ठी होती है। जैसे सौ रुपए का जुआ खेलता है, सौ रुपए का जुआ खेलता है, अब जुआ खेलने के द्वारा कितने का खेल रहा है, सौ का खेल रहा है, कर्म बन रहा है नहीं, इसमें काकी के लगा हुआ है तो षष्ठी लगाएंगे, तो सतस्य दिव्यति, ठीक है। तो ये भी हमारा एक सूत्र हो जाता है। हालांकि भाई ऐसे अभी आप लोगों के उसमें नहीं आते हैं प्रयोग में, लेकिन फिर भी हम बता देते हैं कि हो सकता है परीक्षा में कौन सा सूत्र आ जाए, कौन से सूत्र का आपका उदाहरण आ जाए तो आपको पता हो। अब आगे लिख, क्या लिखा है, अवयवा यव विवाह होने पर अंशी तथा अव्ययी में षष्ठी होती है। यानी अब जिसमें भाई एक का अंश है ना, अब जैसे आ, कहा जाए कि तेल कहाँ होता है, तिल में होता है, तो तेल में कहीं ना कहीं किसका है अंश, तिल का है कि नहीं है। यहाँ पे जल की बूंद, जल, अब ये बूंद क्या हो गई है, अंश हो गई है, किसकी, जल की। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, अंशी तथा अव्ययी। किस अव्यय क्या था, जल, और उसका अंश क्या था, अंश था, एक छोटी सी बूंद उसकी, तो उसमें क्या होगा, बोले जो अव्यय है, अव्यय है उसमें हमारी क्या है, उसमें अवयव में हमारी षष्ठी लगेगी, यानी जल की बूंद, तो जल में षष्ठी लग जाएगी, बन जाएगा जलस्य बिंदु। रात्रि के पूर्व, रात्रि के पहले, तो यहाँ पे फिर हमारा रात्रि बन जाएगा षष्ठी के साथ में, रात्रि पूर्वम। ठीक है, तो लीजिए इस तरह से षष्ठी हो जाती है पूरी। हालांकि आगे के जो चार पांच आपके सूत्र हैं उनका ज़्यादा प्रयोग आता है। जो हमारे, हमने आपको कुछ शब्द बताए थे जिनके योग में जैसे बहिर, बहिर्योग तो पंचमी हो जाता है, बाकी का हमने समीप बताया आपको, ऊपर ही बताया, नीचे ही बताया। इनके योग में अधः के साथ में क्या लगा देते हैं हम, अपने षष्ठी का प्रयोग करते हैं। तो इन शब्दों का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा आता है, संबंध बताने के लिए आता है, लेकिन फिर भी और सूत्रों को हमने इसलिए बताया कि अगर आ जाते हैं आपके कहीं पे परीक्षा में तो आपको याद रहे कि जल की बूंद के लिए मैम ने बताया था कि बूंद किसकी है, जल की है, तो उस अवयव में, अवयव में हमें क्या लगाना है, षष्ठी लगानी है। तो याद रहेगा आपको कहीं ना कहीं, पढ़ी हुई चीज़ हमें कहाँ पर प्रयोग हो जाए नहीं पता, इसलिए हमें सूत्र को खूब अच्छे से ज्ञान होना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें कि सप्तमी विभक्ति अधिकरण कारक को पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले ये वीडियो मिलेंगे कहाँ पे ये भी बता देते हैं आपको। देखिए यूट्यूब पे जाना है आपको, लिखना है magnet brains डॉट कॉम, तो उसमें भी आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक है, प्लेलिस्ट मिल जाएगी चैनल पर। तो ये तो यूट्यूब तो सर्च करना बच्चों को, बच्चे बच्चे को आता है। अब इसके साथ में और भी कहाँ कहाँ वीडियो मिल सकते हैं हमारी एप्लीकेशन पे। एप्लीकेशन कहाँ मिलेगी, प्ले स्टोर में डाउनलोड कर सकते हैं आप। डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो यही पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। गूगल पे जाके वेबसाइट को भी खोल सकते हैं, जिसमें आपको क्या करना है, गूगल पे लिखना है magnet brains dot com, enter करेंगे, वेबसाइट पेज ओपन हो गया। अब यहाँ पर यही वेबसाइट का पेज दिखेगा, ऐसा ही आपको एप्लीकेशन में पेज दिखेगा जिसमें एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज लिखे हुए हैं और इन कोर्सेज में से आप जिसको सिलेक्ट करेंगे उसकी क्लासेस आपके सामने दिखने लगेंगी। अब आप क्लास में से जैसे 11th क्लास को देखा तो 11th क्लास के सब्जेक्ट की सारी लिस्ट आ जाएगी कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जा रहे हैं। अब यहाँ पे व्याकरण हो गया, ये भाषुति हो गई, व्याकरण पर क्लिक किया, व्याकरण में गए तो यहाँ पर सारे क्या लिखे हैं, पाठ के नाम लिखे हैं, उनसे जुड़े हुए लेक्चर लिखे हैं। क्लिक करेंगे ऐसी लिस्ट आ जाएगी, एक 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 टॉपिक अपनी हेडिंग के साथ में क्लिक कीजिए, आपके सामने हो गया वीडियो ओपन। तो इस तरह से बड़ा ही सरल है ढूंढना भी, आपको परेशान नहीं होना है कहीं पे भी कि कितनी वीडियो करवाए हैं, कौन-कौन से करवाए हैं, क्या-क्या आपको व्याकरण में पढ़ना है, तो वो सारी चीज़ों का समावेश हम एक ही साथ में करते जा रहे हैं। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।